टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर और कोलकाता नाइट राइडर्स के मेंटर गौतम गंभीर का भारतीय क्रिकेट टीम का हेड कोच बनना लगभग तय हो गया है। आईपीएल की एक फ्रेंचाइजी के मालिक ने क्रिकबज से बातचीत करते हुए इस खबर की पुष्टि की है और बताया है कि जल्द ही इसकी आधिकारिक घोषणा की जाएगी। क्रिकबज की रिपोर्ट के मुताबिक इस खबर की जानकारी शाहरुख खान को भी मिल चुकी है। BCCI के नियमों के अनुसार अगर गंभीर टीम इंडिया के हेड कोच बनते हैं तो उन्हें केकेआर की मेंटरशिप छोड़नी पड़ेगी। सोमवार 27 मई को कोच पद के लिए आवेदन करने की आखिरी तारीख थी और संभावना जताई जा रही है कि गंभीर ने इस पद के लिए आवेदन कर दिया है। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। वर्तमान में राहुल द्रविड़ टीम इंडिया के हेड कोच है और उनका कार्य कार्यकाल अमेरिका और वेस्टइंडीज में होने वाले टी-20 वर्ल्ड कप के बाद समाप्त हो जाएगा। इस नए घटनाक्रम के बाद क्रिकेट प्रेमियों में उत्साह और जिज्ञासा का माहौल बना हुआ है कि क्या गौतम गंभीर भारतीय क्रिकेट टीम के अगले हेड कोच बनेंगे। गौतम गंभीर, जिन्होंने अपने खेल करियर में कई महत्वपूर्ण पारियां खेली है, अब कोच के रूप में अपने अनुभव और नेतृत्व कौशल से टीम इंडिया को नई ऊंचाइयों पर ले जाने की तैयारी में है। अब सभी की नजरें BCCI की आधिकारिक घोषणा पर टिकी हुई है, जो किसी भी समय आ सकती है।